हेला अब्रीवान वेल्कम बैक टो मैं चानल और आप सब कैसे हैं वैसे आज मैं बनाने जा रही हूं चिकन बिर्यानी विट सोरवा एंड मिक्स वेजिटेबल राहिता और आज कर जो ये वीडियो है ये स्पेशल रिक्वेस्टेड वीडियो है फ्रॉम माई ब्रादर इन तो उनके लिए आज में बनाने जा रही हूँ तो आप भी देख लीजे कि कैसे सिम्पल डेशिपी जटपड बन जाता है ये जो चिकन बेर्यानी घे में प्रिस्ट्ए आर्प मैं बनाने जा रही हूं जो तिनों आपको दिकाने वाले हूं कि मैं कैसे बनाती हूं वैसे ना सकते हैं तो चलो फिर टाइम रेस्ट करें भीना चलते हैं मेरी केचन और जट पर देख लेथे हैं कि रेसिपी में क्या क्या है तो चलो फिर 500 ग्राम स्टिकन लिया हुआ है मैंने यहाँ पर जो की है मीडियम कट और इस पर मैं एड़ करने जा रही हूँ जिंजर कार्लिक पेस्ट एंड कर्मरिक पाउडर उसके बाद मैं एड़ करने जा रही हूँ रेट चिली पाउडर उसके बाद मैं एड़ करने जा रही हूँ कोरियंडर पाउडर फिर मैं एड़ करने जा रही हूँ क्यूमिन पाउडर उसके बाद मैं इस पर एड़ करने जा रही हूँ कर्ड जो की है 2 स्पून अगर आपक जैसे कि हाफ कब उसके बाद इस पर मैट करने जा रही हूं सॉल्ट एस पर टेस्ट अब सबसे पहले हमने क्या करना है यह जो चिकन है इसको मसाले के साथ अच्छे से मिक्स कर लेनी है उसके बाद इसको हमने मैनेट होने के लिए रख देंगे 30 मिनिट तो जो लीड है उसको साइड में रख देते हैं और चलते हैं दूसरी और वेजिटेबर रायता के लिए मैंने यहां पर लिया हुआ है वान कुकंबर टू कैरेट एन वान मीडियम ओनियन और यह सारे को हमने एक फाइन चॉप कर लेनी है तो यहां पर मैंने चॉपर के यूज कर रहा है अगर अब ठीक इसी तरह हमने जो कैरेट है उसको भी करना है तो देखी इसको भी हमने चॉप कर दिया है और इसको हमने सेम बॉल पर ट्रांसफर कर लेनी है तो सेम चीज हमने ओनियन के साथ भी कर लेनी है तो उसको भी सेम बॉल पर ट्रांसफर कर देंगे अगर आप चाहो तो कर्द फिल्ड में जाल हुआ है ग्रीन चिले यहां तो वैंगर भी चुछ ओकते हैं अब देख किउसके तो आपको पता चलेगा कि आपको कितना कर्ड चाहिए तो देखिए अब इस पर मैं फिर से थोरा हाफ कप जैसे कर्ड जो की थिक कर्ड यूज़ कर रही हूं अब इसको हम पहले अच्छे से चला लेंगे या तो आप इसको मिक्स कर लेजी अच्छे से तो देखिए अभी यह जो टेक्सर ठीक है यह कर्ड का अब इस पर मैं मसाले एड़ करने वाली हूं तो देखिए कोरिंड पाउडर फिर उसके बाद रेड़ चिली पाउडर उसके बाद मैं अच्छे से पहले मिक्स कर लेनी है अगर आपको लगें कि यह थिक हुआ है अगर आपको थोरा सा स्मूथी टेक्शर चाहिए तो आप थोरा सा पानी एड़ कर सकते हो बट मुझे थोरा सा थिकने सी चाय पसंद है तो इसलिए मैं देखिए विजिटेबल राइट है यह बन के रेड़ी है तो हम इसको लिट ल कोकोनेट और यह सारे तीनों को हमने एक फाइन पाउडर बनानी है तो देखिए यहां पर मैंने एक पैन में कैशोनेट और सेसिमी को थोरा सा हमने इसे फ्राइ करना है विदाट आइल तो यह बिलकुल लोफ लेंबर है तो यह जब सेसिमी सीड पाप अप होनी लगेंगे तो इस पर आप जो डेसिकेटेट कोकोनेट है उसको एड कर दे तो देखिए मैंने एड कर दिया अब इसको हमने हलका सा फ्राइ कर लेनी है बिलकुल लोफ लेंपर करना है क्योंकि यह जलने का बहुत चांसे सरह जाती है तो बस देखिए हमारे यह बन के रेडी है तो जो अब इसको ठंडा होने के बाद इसे एक पाउडर बनाएंगे ग्राइंड करके तो देखिए हमारा यह जो पाउडर है सिसमी का यह बन के रेडी है अब इसको हमने एक छोटे से बॉल में ट्रास्फर कर देते हैं अब दूसरी और चलते हैं अब सोर्बा के मसाले के लिए मै तो देखिए गाटर में हमने एड़ कर दिया है आप इसको हम एक फाइन पेस्ट करेंगे तो देखिए पेस्ट भी बन के रेडी है आप इसको हमने एक छोटे से बॉल में ट्रास्फर कर देंगे तो देखी ये फाइन पेस्ट बन चुका है अब हम जाते हैं दूसरी और यहाँ पर मैंने एक बैन में मस्टर्ड ओयल यूज करा हुआ है अब इस पर मैं आड़ करने जा रहे हूं सिन्निमन और टू बे लीव्स इसको हलका से हम फ्राइ कर लेंगे फिर थोरा सजीरा जालेंगे उसके बाद जो पेस्ट है हमने बनाया वह पेस्ट हम इस पर एड़ कर देंगे फिर थोरे मसाले जालेंगे जैसे की रेचिली पाउडर क्यूमिन पाउडर कोरेन पाउडर उसके बाद हमने पहले इसे पहले अच्छे से मिक्स कर लेनी है मसाले के साथ और अभी यह जो है यह मीडियम फ्लेम पर है तो हमने यह उबाल आने तक थोरा सा हमें इसे पकाएंगे तो देखी यह वाइल हो गया है हो रहा है यह तो हमने यह मीडियम फ्लेम पर ही है अभी अभी हमने इस पर एड़ करना है पाउडर जो कि हमने बनाया था अब जब यह पाउडर एड़ करेंगे तो हम यह जो है इसका फ्लेम बिल्कुर लोग कर देंगे ने यह जो है पाउडर के आपके हाथों में आने का बहुत चांस रह जाती है तो आप बहुत ध्यान रखें तो देखेंगे हमने इसे बिल्कुर लोग फ्लेम पर पकानी है तो देखेंगे यह जो आयल है यह सेपरेट हो रही है हमने यह अच्छे से सेपरेट करानी है बिल्कुर लो फ्लेम बे पकानी है जब तक यह जो आयल है ऊपर ऊपर ना आ जाए देखिए बुबल सा आ रही है अब हमने क्या करना है पानी वान कप जैसे पानी इस पर एड़ कर देंगे और विर्कुम लो फ्लेम पर हमने इसे पकानी है तो तब तक यह पकता रहेगा हम जाते हैं दूसरी और अब यहाँ पर देखिए मैंने यहाँ पर टू कप राइस जो की है कोहीन राइस एड़ करा हुआ है इस पर मैंने धोके अब यहाँ पर मैं टू कप पानी एड़ कर रही हूं और इसको भी 30 मिनिट्स के लिए रख देती हूं अब देखिए हमारे यह जो है मसाले यह देखिए यह बनके आल्मोस्ट रेडी है आप देख सकते हैं यह बिल्कुल ओ फ्लेम पर है यह जो बबल उपर आ रहे हैं बिल्कुल अच्छा लग रहा है तो देखिए बस आप गार्निस कर दीजे इसको कोरिंडर लिफ्स के साथ तो जो हमारे यह सोरबा है या तो आप ग्रेवी भी बोल सकते हो बिर्यानी का यह बनके रेडी है अब चलते हैं बिर्यानी के बनाने के करफ यहां पर मैंने मसाले वगरा लिए हुए हैं इसको मैं बताती हम कौन-कौन सा कब डालना है तो चलो फिर यहां पर मैंने प्रेश तो यह देखिए इसको हलका सा पहले फ्राइब कर लेंगे उसके बाद हम यह जो ऑनियन है स्लाइस कटा हुआ उसको मैं आड़ कर रही हूँ अब इसको भी हमने अच्छे से पहले फ्राइब कर लिए नहीं है और यह सारे भी मीडियम फ्लेंपर है अब देखिए यहां पे थ् देखिए यह 30 मिंईर्श हो चुक है मैंइट हूए तो अब हम इसको फ्राइ करना है तो देखिए अब यह हमारी यह ओने भी हलका पक गया है अब इस पर हमने अच करना है जो मैंट कि अभी चिकन है वह तो देखिए अब एक के बाद एक दीरे दीरे करके मीडियम फ्लेंप करना है कि अřपर ही रखना है और इसे हमने फ्राय होने के लिए रखना है तो देखिए हमने धीरे-धीरे िक आढक करना है और इसे अच्छे चला देनी है जालेलियोत जैसे मीडियम फ्लेम पर ही ये पकना है तो देखिए हलका सा लाइट ब्राउन हो चुका है ये तो देखिए अच्छे से धीरे-धीरे करके इसको पलड़ते हुए करनी है अब हम इस पर आड़ करना है जिंजर गालिक पेस्ट उसके बाद इस पर हम एड़ करेंगे चॉप्ट किया हुआ टमाटो उसके बाद इस पर ख़वा मसाले आड़ करेंगे जैसे की रेट चिली पाउडर फिर कोरियंडर पाउडर फिर हम एड़ करेंगे थोरा सा क्यूमिन पाउडर फिर उसके बाद हम दालेंगे सॉल्ट एस पर टेस्ट आप भी चिकन की मुताबिक एड़ करेंगा क्यूंकि पहले भी आपने एड़ कर दिया है अब देखें यह जो टमाटो है यह थोरा सब पकना इस्टार्ट हुआ तो पानी उपर आ रही है तो अच्छे से हमें पकानी है अभी इस पर जो आइल उपर आने के बाद आप इस पर एड़ करिएगा कर्ड और यह बिल्कुल लो फ्लेम पर करना है क्यूंकि ज्यादा गरम हो जाता है तो यह जो कर्ड है यह जो है यह फटने के लिए बहुत चांस तो इसलिए आप लो फ्लेम पर ही पकाईए अब देखिए जब थोड़ा आ जाए उपर फ्राय करने के बाद आप पानी थोड़ा सा हाफ कब जैसे एड़ कर दीजे फिर हमने इससे बंद करके एक सीटी आने तक इसको रख देंगे तो देखिए अब दूसरी और चलते हैं तो इस तरह देखिए हमारे जो चिकन है यह एक सीटी लगने के बाद इसका प्रेशन निकाल दिया गया है फिर उसके बाद देखिए यह बनके रेडी है अब इसको हम फिर से गैस पर रखेंगे बिलकुल फ्लेम पर हमें इसे अब यह पकानी है तो देखिए जो मसाला है ब इसके बाद थोरा सा कोरियंडर लीप्स तो थोरा से इसको वाल आने तक थोरा सा पकाईए उसके बाद जो राइस है हम इसे उपर से ऐसे लगा देंगे वैसे यह राइस थते मिनिंट्स के लिए सोक हो चुका है तो हमने ज्यादा नहीं पकानी है राइस को ने तो यह बहु जले रख देनी है उसके बाद देखिए आप अपने हिसाब से ही पानी ऐट करिएगा तो देखिए यहाँ पर आप को इंड लिप्स एड़ करें अगर आप चाहों तो यहाँ पर फ्राइब आप एड़ कर सकते हैं अब देखिए पानी की हिसाब से आप इस पर पानी आड़ करें मैं यहां पर आप कप से तोड़ा सा ज्यादा मैं टाली के वज़ने यह सब सत्क वन tort again कर देखें यह जो हमारा mixture बिर्यानी है यह बंकर ब बनके बशना करें रसतर है यह बिलकुल स्प्ले डिय कोई भी बना सकता है दिसवल आप को कर में भी बिरयाने मस्त बना सकते हो और सही में बोल रही हूँ ब защиты रहता है और जो रायता है आप एक बार तेस्ट करके आप आपको बहुत अच्छा लगने वाला है और जो यह स्वर्वा यह तो बहुत अच्छा बना हुआ है तो जरूर आप ट्राइ करिएगा मुझे बहुत खुसि होगी और भाया आप भी ट्राइ करिए एक बार बहुत अच्छा लगता यह चीज्श तो थैंकियू फर वाचिंग मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो बर तब तके लिए आप ये ट्राई करें और आपको अच्छा लगे तो मेरे कमेंट सेक्षन में जरूर बताईएगा तो फिर मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो बर तब तके लिए बाबाई और अपना खैड रखेगा